भाई जो मर्जी कह लो, लेकिन Seth Rollins and Roman Reigns साथ में कुछ अलग ही दिखते हैं। आज Roman reigns ने अपना रिटर्न किया। भाई अब तो रिटर्न होते रहते हैं Roman reigns के छोटे मोटे, इतने स्मैकडाउन पर तो आते नहीं, अब रो पर आते हैं। रो आज थी मेडिसन स्क्वायर गार्डन में, तो आना बन गया। एंड सेथ रॉलिंस ने थोड़ा सा इंटरफियर किया Roman reigns को, मतलब उनको अटैक करने के लिए कुछ ऐसा नहीं। एक्चुअली Roman reigns तो आज मैच जीत के ही जा रहे थे एंड सेथ रॉलिंस आ गए थे बीच में। एक्चुअली आज मैच था ब्लड लाइन, जो कि Roman Reigns and the Usos होते हैं, versus Riddle and Street Profits. आपको पता है कि आज मेडिसन स्क्वायर गार्डन में रो थी, तो एक बड़ा मेन इवेंट चाहिए था एंड वही हुआ। And yes guys, blood line के मैचेस जैसे होते हैं बिल्कुल वैसा ही था, कुछ नया नहीं था। ट्रिपल एच आपको पता है कि नए क्रिएटिव हेड बन चुके हैं WWE के, विंस मैकमैन को बाहर निकाल दिया है एंड बाहर नहीं मतलब एक तरह से रिटायर हो गए हैं वो, लेकिन अच्छा ही हुआ। And guys Roman Reigns and में स्पीयर लगा के जीत जाते हैं ये tag team match and Roman Reigns की एक ग्रैंड रिटर्न हमें देखने को मिलती है। एंड उसके बाद आते हैं सेथ रॉलिंस। अब मैं आपको बताता हूँ कि सेथ रॉलिंस क्यों आते हैं। सेथ रॉलिंस आते हैं ताकि Roman reigns के साथ कुछ नहीं होना, Roman reigns के साथ तो अब कुछ नहीं होना, उनको मैच उनका मिल चुका है। लेकिन सेथ रॉलिंस यहाँ पर आते हैं रिडल को मारने के लिए, रिडल के पीछे पड़ जाते हैं सेथ रॉलिंस। इनका समर स्लैम में मैच है Seth Rollins versus Riddle. So yes, ना रिडल को कोई बचाने आता है ना मतलब कोई होता है बचाने वाला, बस अटैक कर देते हैं बहुत ही भारी रिडल पर सेथ रॉलिंस। एंड नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ब्लड लाइन की। एंड ब्लड लाइन दो बार आती है, एक तो मैच लड़ने आती है लेकिन एक शुरुआत में भी आती है। एंड ऑस्टिन थ्योरी भाई पता नहीं कैसे पिट जाता है ये बंदा। एंड गाइस एक लाइन जो Roman reigns ने बोली भाई मज़ा आ गया कि आपके अब डैडी नहीं हैं अब रो पर, आप मतलब आप ज़्यादा मत उड़िए भाई। सीधी सीधी बात है कि विंस मैकमैन रिटायर हो गए एंड ऑस्टिन थ्योरी को सीधा बोल रहे हैं अब डैडी नहीं है घर पे। <laughs> बहुत हंसी वाली चीज़ थी भाई। आपको कैसे लगी ये चीज़? And Brock Lesnar versus Roman Reigns का मैच है समर स्लैम में, मुझे कमेंट्स में बताओ आप किसको सपोर्ट कर रहे हो। यहाँ तक आ गए हो सब्सक्राइब मार देना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर देना, लाइक तो आप मार ही देते हो। My name is Sohail, bye bye.